इस्राइल हमास युद्ध के बीच एरान तेल अवीव पर हमली की तैयारियों में लगा हुआ है और इस हमली के भनक इस्राइल और अमेरिका को लग चुकी है यही वज़ा है कि अमेरिका ने मिडल इस्ट में अबराहिम लेंकन स्ट्राइक ग्रूप कैरियर और गाइड़ेड मिसाइल सबमरीन को भीच दिया है लेकिन इन सब के बीच पर्शम एरान में एरानी सीना ने युद्धा भ्यास शुरू कर दिया है और ये युद्धा भ्यास इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड कॉप्स यानि की आई आरजी से ने किया है दरसल इस्माइल हानिये की हत्या के बाद से इस्राइल और इरान के बीच सीधे युद्ध का खत्रा बढ़ता जा रहा है जिसके वजह से ये युद्धा भ्यास चल रहा है और ये युद्धा भ्यास पश्यमी इरान के कर्मानशाह प्रांग में हुआ है और इस युद्धा भ्यास के वजह से इस इलागे में धमाकों की जोरदार आवाजे सुनी गई है जिसके वजह से इस्थाने लोग खौफ में हैं और यही वजह है कि मुराद बाबा खानी जो की कसरे शिरिम के दिप्टी गवर्नर हैं उन्होंने 9 अगस्त से 13 अगस्त के बीच IRGC के सैन्न अभ्यास करने की पुष्टी की है उनका कहना है कि युद्ध अभ्यास से इस्थाने लोगों को डरने की जरूरत नहीं है लेकिन अब सैन्ने अभ्यास को लेकर एक संसनी खेज खुला सा हुआ है दरसल एविएशन फिल्ड की नौटम आथोरेटी ने पाइलिटों को एक चितावनी जारी की है जिसमें उसने कहा है कि 11 से 14 अगस्त तक पाइलिट एरान की हमदान के नोजे एर बेस के आसपास उडान भरने से बचे हलंकि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि नौटम की ये सलहा 14 अगस्त 2024 को एरान में होई मिलिटरी ड्रिल से जुड़ी है या फिर नहीं लेकिन यूज अजेंसी रॉइटर्स ने अपनी एक खबर में दावा किया है कि 9 अगस्त 2024 को दरजनो रूसी जवानों को एरान में फतह 360 क्लोज रेंज पैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम शलाने की ट्रेनिंग दी गई है और लेकिन रूसी सैनिकों को ये ट्रेनिंग इसराइल के साथ युद्ध के लिए या फिर यूकरेन के खिलाब इस मिसाइल सिस्टम को चलाने की खातर दी गई है अलंगी ये पहली बार नहीं है जब एरान ने रूस को अपने यहां पर ट्रेनिंग की अनुमती दी हो इसको लेकर अमेरिकी अकबार दा न्यू यूक ट्राइम्स ने अपनी एक खबर में खुलासा किया था कि इरानी अधिकारियों ने दावा किया है कि रूस ने उससे एडवांस एयर डिफेंस स्टम और रडार उपकरणों के डिलीवरी शुरू कर दी है और हत्यारों की यह सप्लाई इसराइल के साथ संभावित युद्ध के हालातों को देखते हुए की जा रही है पहीं दूसरे तरफ इरानी सेना ने युद्ध अभ्यास एक बेहदीन आजुक समय में किया है इरान इंटरनाशनल के मुदाबिक इरानी राष्टोपती मसूद फेजिक्षियन ने हाली में सुम्रेईम लीडर अयोतला खामनेई से मुलाकात की और उन्होंने अयोतला से इजराइल पर किसी भी तरह से सीधे हमले से बचने की गुहार लगाई थी पेज़ेशकियान ने कथतरूप से खामनेई से कहा कि इसराइल पर इस तरह का कोई भी हमला उसे जवाबी कारवाई के लिए उकसा सकता है और इसराइल इरान के एहम और महत्वपूंध हाचो और उजजस अंसाधनों को निशाना बना सकता है अगर ऐसा हुआ तो इरान और इसराइल सीधे युद्ध के मैदान में आ जाएंगे पेज़ेशकियान का कहना है कि इरानी अर्थ विवस्ता इन दिनों काफी कमजोर है और अगर ऐसे समय में इसराइल और इरान का युद्ध हुआ तो सुप्रीम लीडर का शासन धराशा ही हो सकता है हलांकि इरान को रोपने के लिए उसके उपर अंतराश्य दबाव भी डाला गया था दगारज्वन ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि इरान इसराइल पर हमले के अपने फैसले पर दुबारा सोच सकता है हलांकि इरानी सेना तील अवीफ में मिसाइल हमले के मांग पर अड़ी हुई है जबकि राश्ट पती पे जेश्कियन इसे बचने के लिए कई विकल्प रखे हैं उनका कहना है कि इरानी सेना अजरबेजान या एराग पुर्दिस्तान में इसराइल से जुड़े सैने अड़ो पर हमला कर सकती है और इन देशों में हमले से पहले वहां की सरकार को इनकी सूचना भी दी जाए